आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ सभी का। हमारा क्वेश्चन दे रखा है स्वर्णांक क्या होता है समझाइए। उसी में दूसरा क्वेश्चन दे रखा है खतरे के संकेत हमेशा लाल रंग के ही बनाए जाते हैं, नीले रंग के नहीं, क्यों? ठीक है, इन दोनों को क्वेश्चन को बारी बारी से हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे देखो पहला क्वेश्चन बच्चों को याद रखा है, पहला क्वेश्चन दे रखा है कि स्वर्णांक क्या होता है। ठीक है, क्या पूछ रहा है, स्वर्णांक क्या होता है। ठीक है, ओके, स्वर्णांक क्या होता है, यहाँ पे हमसे पहला क्वेश्चन हमसे ये पूछा है। तो देखो स्वर्णांक क्या है, अगर आप कोलाइडी विलयन का चैप्टर पढ़े होंगे तो आपको पता होगा स्वर्णांक क्या होता है। देखो स्वर्णांक दोस्तों क्या है कि देखो द्रव स्नेही कोलाइड होते हैं, आपको द्रव स्नेही कोलाइड पता होंगे, द्रव स्नेही कोलाइड क्या होते हैं। अभी मैं क्वेश्चन को डिस्कस कर दूं, फिर बाद में मैं सारे की पॉइंट बता दूंगा। ठीक है, पहले हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। द्रव स्नेही कोलाइड की रक्षी क्रिया स्वर्णांक में व्यक्त की जाती है। क्या जितने भी द्रव स्नेही कोलाइड होते हैं उनकी रक्षी क्रिया को ठीक किसमें व्यक्त किया जाता है, द्रव स्नेही ठीक कोलाइड की रक्षी क्रिया को, द्रव स्नेही कोलाइडों की रक्षी क्रिया को किसमें परिवर्तित किया जाता है, रक्षी क्रिया को द्रव स्नेही कोलाइडों की रक्षी क्रिया को ठीक रक्षी क्रिया को ठीक किसमें व्यक्त किया जाता है, स्वर्णांक में व्यक्त किया जाता है। किसमें, स्वर्णांक में। ठीक है, ओके, किसमें व्यक्त किया जाता है, स्वर्णांक में व्यक्त किया जाता है। ठीक है, ओके, पहला पॉइंट। अब आप कहोगे सर ये स्वर्णांक होता क्या है, हम तो जान गए कि स्वर्णांक ये है, लेकिन स्वर्णांक कैसे देखोगे, स्वर्णांक अगर किसका ज्यादा है तो क्या होगा, स्वर्णांक का मतलब एक्चुअल में क्या है, आपके अंदर ये क्वेश्चन आना चाहिए। तो देखो ये क्वेश्चन बनता भी है, आपके अंदर ये क्वेश्चन आना चाहिए। तो देखो मैं यहाँ पे पहले एक डेफिनेशन लिख देता हूँ, उसको समझा दूंगा, फिर उसके बाद मैं आपको कुछ चीजें यहाँ पे बताऊंगा। ठीक है, बिल्कुल। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिख दी है, मतलब परिभाषा लिख दी है स्वर्णांक की। स्वर्णांक क्या होता है, देखो किसी भी द्रव स्नेही कोलाइड का स्वर्णांक उसका मिलीग्राम है। इस पॉइंट को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये मिलीग्राम मैं बोल रहा हूँ, इस पॉइंट को थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि इस पे बेस कई न्यूमेरिकल बन जाते हैं। ठीक है, मिलीग्राम में, ठीक है, क्या उसका मिलीग्राम में वह न्यूनतम भार है। ठीक, न्यूनतम भार किसमें होगा, मिलीग्राम में। ठीक है, जिसकी उपस्थिति में 10 एम एल मानक गोल्ड साल में 10% NaCl विलयन का 1 एम एल डालने पर सॉल का रंग लाल से नीला होने में रुक जाता है। अब ये याद रखिएगा, लाल से नीला होने का मतलब क्या है, इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा कि लाल, लाल से नीला होने में, तो लाल से नीला होने का मतलब है उसका अवक्षेपण या स्कंदन रुक जाता है। ठीक है, बिल्कुल, क्या स्कंदन रुक जाता है या फिर कह सकते हो अवक्षेपण रुक जाता है। ठीक है, बिल्कुल। तो ये चीज आप याद रखिएगा। ये हो गया हमारा स्वर्णांक क्या होता है उसके बारे में मैंने बता दिया।
ठीक है, बिल्कुल। अब स्वर्णांक क्या होता है इसके बारे में आप देख लिए यहाँ पे। अब देखो क्या होता है कि जैसे जैसे आप क्या करोगे, स्वर्ण रच्छी क्रिया क्या होती है, किसी भी कोलाइड की रच्छी क्रिया क्या है उसका स्वर्णांक घटने के साथ बढ़ती है। ठीक, एक रच्छी कोलाइड का स्वर्णांक कम होता है। ठीक, बिल्कुल। अब देखो इस चीज को आप समझो, क्या एक अच्छे रच्छी कोलाइड का, ठीक, स्वर्णांक क्या होता है, कम होता है। अब उस चीज को कैसे कम होता है इसको भी मैं समझाता हूँ। ठीक है, बिल्कुल इस चीज को देखिएगा अभी, क्या एक रच्छी कोलाइड का, क्या रच्छी कोलाइड का स्वर्णांक क्या होता है, एक रच्छी कोलाइड का स्वर्णांक क्या होता है, स्वर्णांक क्या होता है, कम होता है। मतलब आप ये कह सकते हो अगर स्वर्णांक बढ़ेगा तो उसकी रच्छी क्रिया घटेगी, मतलब अगर एक रच्छी कोलाइड है उसकी स्वर्णांक कम होता है, स्वर्णांक कम होता है, इसका मतलब कैसे, कैसे कम होता है। अब देखो, देखो वो क्या है कि किसी द्रव इतनी कोलाइड का मिलीग्राम में न्यूनतम मात्रा। अब देखो जो जिसका वो रच्छी कोलाइड जो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है, रच्छी कोलाइड क्या होगा, जो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है, उसका क्या होगा यहाँ पे, देखो जो रच्छी कोलाइड हमारा अच्छा होगा, ठीक, उसकी कम मात्रा लेने पर ही रच्छी क्रिया अच्छी हो जाएगी। ठीक है, मतलब उसकी कम मात्रा लेने पर रच्छी क्रिया अच्छी हो जाएगी। इसका मतलब वो रच्छी कोलाइड ज्यादा इफेक्टिव है, ज्यादा प्रभावी है कि उसकी कम मात्रा लेने पे ही रक्षण हो जा रहा है। तो इसका मतलब हो गया स्वर्णांक कम होने का मतलब क्या है कि उसका मिलीग्राम में भार न्यूनतम है। स्वर्णांक कम होने का मतलब क्या है, उसका मिलीग्राम में भार न्यूनतम है। जब कम भार ही लेने पर, मतलब कम मात्रा लेने पर रच्छी क्रिया हो जा रही है, मतलब वो रच्छी कोलाइड ज्यादा प्रभावी है, मतलब वो रच्छी कोलाइड बहुत ही अच्छा है। ठीक है, इसी वजह से बोला जाता है कि रच्छी जो अच्छा रच्छी कोलाइड होता है उसका स्वर्णांक क्या होता है, कम होता है। इस चीज को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने पहले क्वेश्चन का डिटेल वाइज एक्सप्लेनेशन दे दिया। अब दूसरा क्वेश्चन हमारा है कि खतरे के सिग्नल लाल रंग के क्यों बनाए जाते हैं। ठीक है, अब हमारा दूसरा है कि खतरे के सिग्नल लाल रंग के क्यों बनाए जाते हैं। तो इसको देखो समझ लेते हैं। आप देखोगे क्या, देखो मैंने बता रहा हूँ कि यहाँ पे, ठीक है, हम यहाँ देख सकते हैं ये हमारा क्या है, प्रिज्म है। ठीक है, ओके। जब किसी प्रिज्म से कोई भी प्रकाश की किरण क्या होती है, विरल, ये हवा क्या है हमारी, विरल, ठीक, हवा क्या है, विरल माध्यम। जब कोई प्रकाश की किरण हमारे विरल माध्यम से, अब ये प्रिज्म क्या है, कांच का बना है, तो मतलब सघन माध्यम में जब हमारी कोई प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो उसका क्या हो जाता है, वर्ण विक्षेपण हो जाता है। वर्ण विक्षेपण हो जाता है जिससे वो हमें क्या दिखाती है, अपने सात रंगों में विभक्त हो जाती है। अब वो सात रंग हमारे क्या होते हैं, वो सात रंग हमारे होते हैं विब, ठीक, विब ग्योर, ठीक, ऐसे याद करो, विब ग्योर। अब देखो एल से आर से क्या है? लाल रंग, ठीक है, ओके। ओ से क्या है? नारंगी, ठीक, बिल्कुल। वाई से क्या है? पीला, ठीक, ओके। जी से क्या है? हरा, ठीक। बी से क्या है? नीला, ठीक है, ओके। आई से क्या है? आसमानी, ठीक, ओके। और वी से क्या है? बैंगनी, ठीक, ओके। अब यहाँ पे ये इस क्रम में लिखे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए, जब आप इसी क्रम में, ठीक, जब आप इसी क्रम में ऊपर से, सॉरी एक मिनट, एक मिनट, जब आप इसी क्रम में ऊपर से नीचे आओगे, ठीक, तो आपका क्या होगा? आपका ये होगा क्या? प्रकीर्णन घटता है। क्या याद करोगे? तरंग दैर्ध्य क्या होगी? तरंग दैर्ध्य बढ़ेगी, ठीक, तरंग दैर्ध्य बढ़ेगी, ठीक है, बिल्कुल। और क्या होगा? तीव्रता भी बढ़ेगी, ठीक, ओके, तीव्रता भी बढ़ेगी, ठीक, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? पहले मैं कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहा हूं। तीव्रता भी बढ़ेगी। और तीसरी चीज क्या? प्रकीर्णन, क्या प्रकीर्णन घटेगा, ठीक, ओके, प्रकीर्णन क्या होगा? घटेगा। अब देखो यहाँ पे सबसे ज्यादा प्रकीर्णन किसका होगा? तो सबसे ज्यादा, सॉरी, सबसे कम प्रकीर्णन किसका होगा? सबसे कम प्रकीर्णन लाल रंग का होगा कि नहीं होगा? ठीक है, सबसे कम प्रकीर्णन किसका होगा? सबसे कम प्रकीर्णन दोस्तों लाल रंग का होगा। होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल, आपको ये चीज पता है। अब प्रकीर्णन का मतलब क्या है कि प्रकाश का चारों दिशाओं में फैल जाना, मतलब लाल रंग का जो प्रकाश है वो चारों दिशाओं में आसानी से नहीं फैलता, उसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। और जो नीला रंग है सब, सब सबसे ज्यादा प्रकीर्णन किसका है, आप ये बता सकते हो। सबसे ज्यादा प्रकीर्णन, ठीक, सबसे ज्यादा प्रकीर्णन किसका है बच्चों, आप बताओ। सबसे ज्यादा प्रकीर्णन बैंगनी रंग का है कि नहीं? वही नीला, सॉरी, ठीक है, ओके, बैंगनी रंग का, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है, क्वेश्चन में हमसे बोला है कि खतरे के सिग्नल में से लाल रंग के बनाए जाते हैं, नीले रंग के क्यों नहीं। अब यहाँ पे देखो आप, नीला रंग का जो ब्लू से नीला रंग का जो प्रकीर्णन है वो लाल रंग के प्रकीर्णन से ज्यादा है कि नहीं है, ठीक है, बिल्कुल। आप ये कह सकते हो कि जो नीला रंग है उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा है, ठीक, तरंग दैर्ध्य क्या है, सबसे ज्यादा है। जब तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा है, तीव्रता भी उसकी सबसे ज्यादा है। अब तीव्रता का मतलब ये है कि लाल रंग को आप दूर से भी देख लोगे आसानी से। तीव्रता का मतलब ये है कि उसको आप दूर से भी बड़े आसानी से देख लोगे, और इसका प्रकीर्णन भी कम होता है। प्रकीर्णन कम होगा, वो चारों दिशाओं में फैलेगा नहीं, ठीक, आपको बहुत दूर से आसानी से दिख जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। तो इसीलिए खतरे का सिग्नल लाल रंग का इसलिए बनाया जाता है क्योंकि दूर खड़े व्यक्ति भी आसानी से खतरे के सिग्नल को देख कर सचेत हो सकते हैं, सावधान हो सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल। इसी वजह से क्या होता है, सबसे कम प्रकीर्णन लाल रंग का होता है, इसी वजह से हमारे खतरे के सिग्नल लाल रंग के बनाए जाते हैं। जबकि हमारा जो नीला रंग है उसकी तरंग दैर्ध्य लाल रंग के कंपैरिजन में कम होती है, ठीक है, जिससे उसकी तीव्रता भी कम होगी, ठीक है। तो दूर खड़े व्यक्ति नीले रंग को आसानी से देख नहीं पाएँगे। इसी वजह से क्या होता है कि नीले रंग का नहीं, लाल रंग का हमारा खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाया जाता है। आपको इस क्वेश्चन को दूसरी तरह से पूछ सकते हैं कि क्रिकेट की बॉल को लाल रंग का क्यों बनाया जाता है? तो भाई क्रिकेट की बॉल को लाल रंग का इसलिए बनाया जाता है क्योंकि हमें लाल रंग आसानी से दिख जाता है, ठीक है, वो आसानी से दिख जाता है। इसका मतलब ये है कि उसकी तीव्रता ज्यादा है, उसकी तरंगदैर्ध्य ज्यादा है, जिससे हमारी आंखों को सबसे पहले लाल रंग दिखता है। आप देखिएगा कि आप इस चीज को ऑब्जर्व करिएगा, मैं ऑब्जर्व करने के लिए बता रहा हूं, आपका लाल रंग हो, ठीक है, एक ग्रीन हो, ठीक है, और एक क्या हो, एक आपका ब्लू हो, ठीक, उसमें आप देखोगे सबसे पहले आपकी आंखों को लाल रंग ज्यादा अट्रैक्टिव करेगा, लाल रंग की तरफ आपकी आंखें जल, नजर जल्दी जाएगी, ठीक है, इस चीज को समझिएगा, ठीक है, मतलब लाल रंग का प्रकीर्णन कम होता है और सबसे पहले मैं लाल रंग ही देखता है, इसी वजह से क्या होता है, खतरे के सिग्नल को लाल रंग का बनाया जाता है। दोस्तों यहाँ पे मैंने डिटेल वाइज आपको आंसर दिए हैं, ठीक है, तो दो आंसर को आराम से देखिएगा और मैं आशा करता हूँ पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।